Hello everyone, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सभी के सामने ये एक कलर के ऊन में बहुत ही प्यारा सा sweaterdesign लेकर के आई हूँ। आप इस डिज़ाइन को sweater में, मफलर में, टोपी में और sox वगैरह में भी अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही प्यारा है और ये छोटे-छोटे बूटी के शेप में ये पैटर्न जो है नज़र आते हैं। तो ये तीन प्लस एक, ये चार चार फंदों में ये पैटर्न बनेगा। तो ये कुछ सामने से ऐसे नज़र आ रहे हैं और बैक साइड से कुछ इस तरीके से नज़र आएंगे। तो उलझन बिल्कुल भी नहीं है। तो आप इसे छोटे बेबीज़ के भी स्वेटर, sweater, टोपी वगैरह में बना सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। जिन्होंने कर रखा है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। तो इस डिज़ाइन को मैं आपको स्टार्टिंग से बना करके बताऊंगी। तो मैंने कुछ फंदे यहाँ पे ले रखे हैं और एक लाइन बॉर्डर के सैंपल के तौर पे उल्टे बीन लिया है। आपको करना ये है, सभी को मालूम है कि ये सीधे लाइन होती है और ये जो होती है ना, ये हमारे बैक का साइड होता है। तो फ्रंट साइड में हम इस डिज़ाइन को नहीं बनाएंगे, बैक साइड से स्टार्ट करेंगे। तो फ्रंट साइड वाला क्या करेंगे ना, इस तरीके से फंदे लेंगे, एक फंदे स्किप करेंगे और पूरी सिलाई जितने भी आपने फंदे ले रखे हैं उसे सीधा बीन लेंगे। या तो आप बॉर्डर बनाती हैं ना, तो बॉर्डर को राइट साइड से बीन के बैक साइड चले जाइएगा और फिर वहाँ से पैटर्न स्टार्ट करिएगा। तो इस तरीके से हम आ जाएंगे पूरी सिलाई बीन करके। ये पूरी रो जो है वो हम सीधा सीधा बीन लेंगे। तो इस तरीके से हो गई हमारी पहली सिलाई कंप्लीट। अब सेकंड सिलाई में बैक साइड से हम इस डिज़ाइन को बनाएंगे। देखिए बैक साइड आ गए। क्या करना है, पहले फंदे उतारेंगे, बहुत ही आसान है। और ये एक, दो और ये तीन, तीन फंदे को इस तरीके से सिलाई में लेंगे और एक, एक फंदा निकाला, फिर इसमें इस तरीके से फ-, सिलाई में ऊन को लपेटेंगे सिंपल ही, और फिर इस तीनों फंदों में वापस से निकालेंगे फंदे। देखिए एक, दो और ये तीन, तीन फंदे हमारे पास वापस से आ गए हैं और फिर इस तीन फंदों को छोड़ेंगे। ऐसे हो गया। अब फिर से एक फंदे को हमें बीनना है, उल्टा ही बीन रहे हैं, इसमें हम कुछ नहीं कर रहे हैं। वापस से एक, दो और ये तीन, तीन फंदों को एक साथ बनाना है। देखिए तीन फंदे लेंगे और इसमें से तीन फंदे निकालेंगे। एक हो गया, सिलाई में उनको ऐसे ही लपेट लेना है सिंपल सा। फिर वापस से इस तीनों फंदों में सिलाई को इन करेंगे और एक फंदे निकालेंगे। देखिए अब तीन फंदे हो गए और यहाँ पे भी तीन फंदे, तो फिर इसे छोड़ेंगे। वापस से एक फंदे उल्टा बीनेंगे और तीन फंदों में एक साथ ही सिलाई को इन करेंगे आराम से। एक फंदे निकालेंगे, एक सिंपल ही इसमें सिलाई में इसको घुमा लेंगे, वापस से एक फंदे और बना लेंगे। तो ये हो गए तीन फंदे। तो इसमें कोई भी फंदे ना बढ़े हैं ना ही घटे हैं। इसी तरीके से आपको पूरी सिलाई बीन लेनी है। आपने जितने भी फंदे ले रखे हैं बैक साइड से ऐसे ही बना लेना है।
तीन फंदों को एक साथ बीनेंगे और फिर ये लास्ट के दो फंदे हैं, इसे हम बीन लेंगे सिंपल ही। तो ये फर्स्ट जो है ना डिजाइन का हम समझ लें तो फर्स्ट रो है, ये हो गया कंप्लीट। अब हम आ जाएंगे वापस से राइट साइड में, देखिए ऐसे। अब राइट साइड में आपको कुछ नहीं करना है, एक फंदे को स्किप करना है और सभी फंदे को सीधा बीन लेना है। ये तीन फंदे जो है ना इसे भी सेपरेट करेंगे, अलग करेंगे एक एक करके, एक दो तीन, वापस से ये देखिए एक दो तीन, वापस से एक दो तीन। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से ना आपको पूरी सिलाई जो है बीन करके कर लेनी है कंप्लीट। कुछ इस तरीके से नज़र आएंगे छोटे छोटे बूटी के शेप में। अब वापस से हमें बैक साइड से इस डिज़ाइन को क्या करना है ना, कंप्लीट करना है। तो ये जो दो आपको छोटे छोटे बूटी नज़र आ रहे हैं इसके बीच में ये डिज़ाइन को बनाना है जो है थर्ड सिलाई में। तो इसमें क्या करना है, ये बीच वाले जो फंदे हमने छोड़े हुए थे ना, एक एक फंदा जो गैप दिया था इस दो डिज़ाइन के बीच में, तो इसको हमें बीच में लाना है। तो ये तीन हमें एक साथ बीनने हैं, तो एक फंदे यहाँ से तीन फंदे इधर हो जाएंगे। देखिए इस वाले फंदे को हमें इस तरीके से बीच में बनाना है। कैसे बनाएंगे देखिए, पहले फंदे उतार लीजिए, अब दो फंदे उल्टे बीनेंगे और फिर ये तीन फंदे को एक साथ बीनेंगे। देखिए ये हो गया, एक फंदा निकाले, सिलाई में एक को फंदे को घुमा के फंदे बना लिए और फिर सिलाई में तीसरे वाले फंदे को निकाला और फिर ये तीनों को छोड़ देंगे। तो ये जो बनेगा ना हमारे दो फूल के बीच में ये पैटर्न बनेगा। बन जाने दीजिए फिर मालूम चलेगा। फिर एक फंदा हम सिंपल ही लेंगे और फिर से तीन फंदों में तीन फंदे निकालेंगे। एक हो गया, दो हो गया, वापस से ये तीसरा फंदा, फिर छोड़ेंगे तीनों को, एक फंदा सिंपल बीनेंगे, फिर से तीन फंदों को एक फं, तीन फंदा बनाएंगे। देखिए ये हो गया, एक दो और ये फिर तीन, फिर तीनों को छोड़ेंगे, एक फंदा। अब यहाँ लास्ट के तीन फंदे को भी हम बीन लेंगे, सिंपल ही उल्टा बीनेंगे। ये हो गया। अब हम आ जाएंगे वापस से राइट साइड में। तो देखिए ये दो बूटी वाले डिजाइन जो है इसके बीच में एक ये फंदा बना है। इसको जब हम टोटल सीधा सीधा फंदा बनाएंगे ना तो फिर हमें ये पैटर्न मालूम पड़ेगा। तो क्या करना है, सभी फंदे को हमें सीधा सीधा बीन लेना है।
देखिए फ्रेंड्स, ये ये दो फूल के बीच में ये तीसरा वाला फूल बना, नज़र आ रहे हैं। तो सिंपल ही ऐसे ही बनाते जाना है और ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन बन करके तैयार हो जाएगा। अब जब नेक्स्ट डिज़ाइन बनाएंगी ना तो ये बीच वाला यहाँ पे साफ साफ हमें ये लाइन वाले फंदे दिख रहे हैं, तो इसको बीच में रखेंगे, मतलब इन तीनों को हमें फंदा बनाना है डिज़ाइन। इसे हमें एक फंदा बीनना है, फिर से हमें तीन फंदा बीनना है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से ही आप बनाते जाइए और ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन बन करके तैयार हो जाएंगे। तो उम्मीद करेंगे आप सभी को ये डिज़ाइन और ये वीडियो हेल्पफुल लगे होंगे और डिज़ाइन पसंद आए होंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई दिक्कत आती है तो कमेंट करें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video. Thank you.